सरकार के तमाम कवायद के बावजूद समाज में तीन तलाक के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तीन तलाक को अवैध करार दिया है और केंद्र सरकार भी इसको लेकर अध्यादेश ला चुकी है। फिर भी दहेज के दरिंदे अपनी हरकत से बाज नहीं आ रहे हैं। Kahalgaon के कजेपुरा की मजहबी खातून की शादीशुदा जिंदगी महज एक व्हाट्सएप कॉल से कुछ सेकंड में तबाह हो गई। पति ने पीड़िता को व्हाट्सएप कॉल पर कह दिया, तलाक तलाक तलाक। तलाक पीड़िता मजहबी खातून की तकलीफें शादी के बाद से ही ससुराल वालों की डिमांड के साथ बढ़ने लगी थी। पिता का साया शादी से पहले ही उसके सिर से उठ चुका था। पति की फरमाइशें पूरी करने की जिम्मेदारी महिला के भाई के कंधों पर रही। अपने सामर्थ्य के अनुसार उसने अपनी बहन के ससुराल वालों की डिमांड पूरी की, लेकिन जब वह पैसे देने से लाचार हो गया तो दरिंदे ने बदचलनी का आरोप लगाकर तीन तलाक दे दिया। वहीं पीड़िता भी अपने शौहर को सबक सिखाने के लिए कमर कस चुकी है। स्थानीय थाने में ससुराल वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होते देख डीआईजी के पास न्याय की गुहार लगाई है। डीआईजी से आश्वासन मिलने के बाद महिला आश्वस्त है कि उसे अब न्याय मिलेगा।
हम ये इसके बाद जो है इस बीच में जो है वो गाली गलौज कर रहा था और यहाँ तक कि पंच भी जो है समझाने का कोशिश किया, वो बात नहीं रखा। और हम थाना गए, थाना गए तो मेरा कुछ सुनवाई नहीं हुआ। एनटीपीसी थाना भी गए तो कुछ नहीं हुआ। उसके बाद जो है गाली गलौज करते करते जो है वो बोल रहा था कि तुम ऐसे नहीं आओगी तो तुमको हम जो है छोड़ देंगे, छोड़ देंगे कर रहा था, तो वीडियो कॉल पे तलाक दे दिया। हम यही चाहते हैं कि तलाक जो है कानूनन अपराध है, इसलिए उसको सज़ा मिलनी चाहिए और हमको न्याय मिले।
आज हम जब थाना वहाँ Kahalgaon गए वहाँ भी कोई सुनवाई नहीं हुआ। एनटीपीसी थाना गए वहाँ भी नहीं हुआ। एसपी साहब को दिए वहाँ भी नहीं हुआ। लास्ट में हम डीआईजी साहब के पास आए हैं।
भागलपुर जिला क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित सैंडिस कंपाउंड स्टेडियम भागलपुर में BCA interzone T twenty cricket tournament के फाइनल मुकाबले में मगध जोन ने चंपारण जोन को 48 रनों से हराकर खिताब अपने नाम कर लिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए मगध जोन की टीम ने 20 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर एक सौ उनहत्तर रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी चंपारण जोन की टीम 18 ओवर में 121 रनों पर ऑल आउट हो गई। मगध जोन की टीम की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए रणजी खिलाड़ी मंगल ने इक्यावन रन, अश्विनी कुमार ने सैंतीस रन और शशिम राठौड़ ने 24 रन बनाए। चंपारण जोन की ओर से गेंदबाजी करते हुए आमोद यादव ने तीन विकेट, मुकेश व सकीबुल गनी ने एक एक विकेट लिए। बल्लेबाजी करने उतरी चंपारण जोन की टीम 18 ओवर में 121 रनों पर ढेर हो गई। अपनी टीम की ओर से अनुज राज ने सर्वाधिक 29 रन बनाए, जबकि सकीबुल गनी ने 20 रन और अशफाक ने 18 रनों का योगदान दिया। मगध जोन की ओर से मोहित कुमार ने सबसे अधिक 5 विकेट झटके। कप्तान आशुतोष अमन ने भी तीन विकेट चटकाए, जबकि राजू पांडे ने दो को पेवेलियन का रास्ता दिखाया। मैच के अंपायर संजीव कुमार तिवारी और मनोज गुप्ता थे। कमेंटेटर की भूमिका मोहम्मद सादिक हसन व संजीव चौधरी ने निभाई, जबकि स्कोरर धर्मजय और हिमांशु थे।
मैच के बाद विधायक अजीत शर्मा, बीसीए चयन समिति के चेयरमैन मोहम्मद आमिर हाशमी, कर्नल संतोष त्रिपाठी व रमेश रंजन ने विजेता मगध जोन व उप विजेता चंपारण जोन की टीम को विनर और रनर ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। विश्वविद्यालय क्रीड़ा परिषद के सचिव डॉक्टर सुनील कुमार सिंह, वार्ड पार्षद संजय सिन्हा ने भी खिलाड़ियों को सम्मानित किया। समारोह के मुख्य अतिथि ब्रिगेडियर मृगेंद्र थे। मौके पर विधायक अजीत शर्मा, भागलपुर जिला क्रिकेट संघ के doctor Anand Mishra, Subir Mukherjee, doctor Jaishankar Thakur, doctor Arjun Kumar, BCCI coach Sanjay Kumar समेत अन्य खेल प्रेमी मौजूद थे।
टूर्नामेंट हुआ पहले तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मैचेस हुए, पूरे बिहार के सारे डिस्ट्रिक्ट की टीम बनी। वहाँ से जिन्होंने परफॉर्मेंस की है, हर आठ जोन बनाया गया, हर जोन से एक एक टीम बनी है जो आठ जोन आठ जोनों ने दो जगह मैच खेले, एक भागलपुर और एक खगड़िया। तो सेमीफाइनल फाइनल यहाँ हुआ है। कुल अभी सिलेक्शन प्रोसेस है, यहाँ से भी शॉर्टलिस्ट होंगे, उसके बाद फिर आगे मैचेस हम लोग पटना में भी अभी होंगे कुछ ट्रायल मैचेस, उसके बाद वहाँ से फिर फाइनल टीम बनेगी।
ये दोनों सज्जन सरकारी कर्मी हैं। एक वाहन नीलामी की व्यवस्था में लगे हैं तो दूसरा खरीदने के लिए आए हैं। कुछ बात को लेकर दोनों में कहा सुनी हो जाती है। मजे की बात यह है कि दोनों सरकारी कर्मचारी एक दूसरे को तमीज से बात करने की सलाह दे रहे हैं। बात यह है कि ये दोनों किस तमीज की बात कर रहे हैं, वहां मौजूद लोगों की समझ में नहीं आया।
तुम तब मत बात कीजिए, बात करने का लिमिट है, लिमिट में बात कीजिए, समझे? हम नहीं जाहिल नहीं है। आप यदि पढ़े लिखे हैं, गवर्नमेंट कर्मी है तो हम भी गवर्नमेंट कर्मी है, समझे? आप क्या करना चाहते हैं? फिर क्या करना चाहते हो?
आपको बोले उधर खड़ा रहिए, और क्या बोला गया?
बोलने के तमीज नहीं है।
तमीज आप सिखाइएगा।
तुम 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 आप।
लगता है स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट को लेकर जनप्रतिनिधि के साथ प्रशासनिक पदाधिकारी भी लापरवाह है। पिछले दिनों नगर आयुक्त के साथ सैंडिस कंपाउंड में हो रहे निर्माण कार्यों को लेकर औचक निरीक्षण के गुणवत्ता को लेकर विधायक ने नाराजगी दिखाई थी। इसके साथ ही उन्होंने उसमें लगने वाले ईंट व अन्य सामग्रियों की इंजीनियरिंग कॉलेज की प्रयोगशाला में जांच कराने के बाद ही उपयोग करने का निर्देश दिया। पंद्रह दिनों बाद विधायक के निर्देश का पालन हुआ और प्रयोग किए जाने वाले सामग्रियों की जांच के लिए मंगलवार को प्रयोगशाला भेजा गया। विकास योजनाओं में अनियमितता का आरोप लगाते हुए भागलपुर के विधायक अजीत शर्मा ने कमिश्नर वंदना किन्नी को स्मार्ट सिटी योजना के तहत हो रहे कार्यों के गुणवत्ता की जांच को लेकर एक आवेदन भी दिया था। आज विधायक के आवेदन पर कार्रवाई हुई और कमिश्नर के निर्देश पर सैंडिस कंपाउंड में चल रहे कार्यों का जांच करने भागलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज के प्राचार्य निर्मल कुमार के साथ दो इंजीनियर पहुंचे। जांच टीम ने कार्य में प्रयुक्त हो रहे ईंट, रेत और गिट्टी को संग्रह कर जांच के लिए अपने साथ ले गए। अब देखना यह है कि कब तक जांच रिपोर्ट आती है और कब से काम शुरू होता है। इस मामले पर भागलपुर के विधायक अजीत शर्मा ने कहा, स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत चल रहे कार्यों में लूट खसोट मचा हुआ है। वे लगातार सैंडिस कंपाउंड में चल रहे कार्यों का मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
किसी भी कीमत पर स्मार्ट सिटी के अंतर्गत हो रहे विकास योजनाओं में अनियमितता बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
मैंने नगर आयुक्त से आग्रह किया था कि जितना भी ब्रिक सप्लाई हो रहा है, बालू है, कंक्रीट जो हो रहा है, इसको आप इंजीनियरिंग कॉलेज गवर्नमेंट का है वहां जाके भेज के टेस्ट कराइए। मुझे लगता है कि गुणवत्ता में कमी है। और आज उसी तहत जैसा कि आप लोग को बता रहे हैं कि इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रिंसिपल और लोग आए थे और सब मटेरियल लेके गए हैं। जांच होने के बाद दूध का दूध पानी का पानी होगा। अगर इसमें गड़बड़ी है, जो मुझे भी लगता है देखने से गड़बड़ियां हैं, तो ये सैंतीस करोड़ का काम चल रहा है सैनिस कंपाउंड में। अगर गड़बड़ियां हैं तो मैं माननीय मुख्यमंत्री से बात करूंगा, विधानसभा में सवाल उठाए जाएंगे और इस ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई होगी और जो भी पदाधिकारी उसमें संलिप्त होंगे उन पर भी कार्रवाई होगी।
बनारसी लाल सर्राफ वाणिज्य महाविद्यालय naugachiya की छात्रा आर्या कश्यप 26 जनवरी को दिल्ली में आयोजित गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेंगी। आर्या का चयन भारत सरकार के युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय के राष्ट्रीय सेवा योजना निदेशालय द्वारा किया गया है। विश्वविद्यालय पीआरओ डॉक्टर दीपक कुमार दिनकर ने बताया कि आर्या का आरडी कैंप में चयन होने से tmbu का मान और प्रतिष्ठा बढ़ी है। यह विश्वविद्यालय के लिए गौरव की बात है। वहीं बॉयज ग्रुप में sabour कॉलेज के छात्र दीनबंधु कुमार को प्रतीक्षा सूची में रखा गया है। जिले में चल रहे केंद्रीय प्रायोजित विकास योजनाओं की समीक्षा को लेकर सांसद ajay mandal की अध्यक्षता में district development coordination and monitoring committee की बैठक समाहरणालय परिसर में आयोजित की गई। बैठक में केंद्र सरकार द्वारा चलाए जा रहे पीएम आवास योजना, मनरेगा, स्वच्छ भारत मिशन, प्रधानमंत्री सड़क योजना, राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजनाओं की समीक्षा की गई। जिलाधिकारी प्रणव कुमार ने स्मार्ट सिटी, फसल सहायता योजना, मध्यान्ह भोजन, सर्व शिक्षा अभियान, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, कौशल विकास सहित केंद्र सरकार द्वारा चलाए जा रहे योजनाओं में तेजी लाने का दिशा निर्देश अधिकारियों को दिया। समीक्षा बैठक में sultanganj विधायक ललित नारायण मंडल, डीडीसी सुनील कुमार, नगर आयुक्त जे प्रियदर्शनी सहित सभी विभागों के अधिकारी और कर्मचारी मौजूद थे।
आज दिशा का बैठक था, जिसमें दिशा के अंदर जितने भी योजना हैं उन योजनाओं पर कार्य सुचारू रूप से चले, इसी के लिए बैठक था।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा चलाए जा रहे छात्राओं को मिशन साहसी के तहत एसएम कॉलेज परिसर में आत्मरक्षा के गुर सिखाए गए। सात दिनों तक चलने वाले प्रशिक्षण शिविर में कराटा ट्रेनर ने मंचलों द्वारा छात्राओं को परेशान किए जाने पर उनसे कैसे निपटे, इसको लेकर टिप्स दिए। वहीं प्रशिक्षित छात्राओं ने अपनी कला का प्रदर्शन भी किया। इस दौरान एसएम कॉलेज की पूर्व प्राचार्य अर्चना ठाकुर ने कहा कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का ये पहल सराहनीय है, इससे छात्राओं को काफी बल मिलेगा।
बार की तरह इस बार भी आयोजन किया गया है सेल्फ डिफेंस के तहत इस कराटे का। ये अपने आप में बड़ा ही लाभप्रद टेक्निक है। अभी की जो समस्या चल रही है हमारे देश की, हमारे राज्य की, हमारे शहर की, उसमें आए दिन देखा जाता है कि मनचले लड़कों को छेड़खानी की आदत हो गई है, किसी तरह से प्रताड़ित करना चाहते हैं हमारी बच्चियों को। तो ये एक ऐसा नुस्खा है, पुलिस आएगी बाद में, गार्जियंस आएंगे बाद में, हम टीचर्स आएंगे बाद में, लेकिन वो अपने आप को कैसे बचा सकते हैं उसके लिए एक बहुत ही अच्छा टेक्निक है।
भागलपुर में आए दिन ट्रैफिक के कारण लगने वाले जाम की समस्या से निजात दिलाने को लेकर और पुलिस प्रशासन की पहल पर भागलपुर के चौक चौराहों पर डिवाइडर लगाने का कार्य किया जा रहा है। भागलपुर के कचहरी चौक, मनाली चौक, तिलका मांझी चौक, स्टेशन चौक, खलीफाबाग चौक सहित सभी चौक चौराहों पर यातायात पुलिस के द्वारा डिवाइडर लगाने का कार्य युद्ध स्तर पर किया जा रहा है। भागलपुर के नवगछिया प्रखंड के झंडापुर पूरब पंचायत के अरसंडी गांव में 35 वर्षीय छतीश यादव की गला दबाकर देर रात हत्या कर दी गई। मृतक की पत्नी मोनी देवी ने बताया, घटना की रात बच्चे बाहर और वह पति के साथ कमरे में सोई थी। देर रात जब वह बकरी के मेमने को दूध पिलाने के बाद कमरे में आई तो देखा छतीश यादव घर के ऊपर बांस में कपड़े के फंदे से लटका था। वहीं मृतक के दो बच्चों का कहना है, रात में दो लोग यहाँ आए थे, उसी ने मेरे पापा को मारा है। छतीश दिल्ली में मजदूरी करता था। तीन दिन पहले ही वह दिल्ली से लौटा था। दबी जबान में कुछ लोग इसे अवैध संबंध से भी जोड़ रहे हैं। पुलिस मोनी को अपने कस्टडी में लेकर पूछताछ कर रही है।
घटना हुआ मारा है इसका पति और पत्नी और प्रेमी दोनों मिलकर।